अमरीकी ब्लॉगर और सोशल मीडिया सहाफी सिंथिया डिरीची आजकल पाकिस्टानी सोशल मीडिया पर बहुत से तनाज़ात खड़े कर रही हैं और उनकी वीडियोज और ट्वीट्स का हदफ है पाकिस्टान पीपल्स पार्टी की आला क्यादर कभी वो बेंजिर भुट्टो और आसिफली जर्दारी के तालुकात पर बात करती हैं और तो कभी बिलावल भुट्टो की सेक्शॉालिटी को एक्स्प्लोर करती हैं सिंथिया डिरीची की जानेप से कल रिलीज की जाने वाली वीडियो ने तो पाकिस्टान पीपल्स पार्टी की क्यादत की बुनियादे हिलाडा डाली हैं इस वीडियो में सिंथिया ने एक्लेम किया कि साबिक वजीर दाखला रह्मान मलिक ने उनका मिनिस्टर इंकलेव में रेप किया था और साबिक वजीर आजम पाकिस्तान यूसफ रजा गिलानी ने उन्हें सेक्शली हरास किया था सिंथिया डिरिची की इस धमाकेदार वीडियो ने पाकिसानी सोशल मीडिया पर फौरी तोर पर लोगों की अटेंशन अपनी जानिब ग्रैब की और ट्विटर पर सिंथिया डिरिची और गैंग ओफ रिपिस्ट पीपल्स पार्टी ट्रेंड कर रहा है अमरीकी बलॉगर सिंथिया ने साबिक वजीर आजम पाकिस्तान और साबिक वजीर दाखला पाकिस्तान पर सेक्शली हराइस करने और रेप करने के इल्जामात किन सबूतों की बुनियाद पर लगाए हैं अपने यल्जामात के दिफाह में वो कौन से हाकायक पेशक कर रही हैं? क्या वो अपने इन यल्जामात में सची हैं? या बकॉले पीपल पार्टी ये स्टیबलिप्मेंट की तरफ से पीपल स्बूल्स पार्टी को मिलाइन करने की एक और साधिष है इस पर आज के विलोग में तफसीली गुफटगू करेंगे मगर आगे बढ़ने से पहले आप रेड़ बटन पर क्लिक करके और बेल आइकान को प्रेस करके विलोग के सबस्क्राइब करना मत भूरिये ताके ऐसे इन्फॉमेटिव वीडियो आपको हर वक्त और बरवक्त मिलत ना बनाया जबके उस वक्त के वजीर आजम यूसर वर्जागिलानी और वजीर मखनूम शुहाब ने मुझे सेक्शुली हरास किया पीपल्स पार्टी की काईद मुहतरमा बेंजीर भुटो से मतलिक मतनाजा बयाना से शोहरत हासिल करने वली अमरीकी खातून ब्लॉगर की जानिब से पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं बिश्मूल बिलावल भुटो और आसिफ ली जर्दारी से मतलिक नाजेबा इल्जामात का सिल्सा जारी है एक नए वीडियो पेगाम में उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से मुझे इंतहाई उसर रजा गेलानी ने एवाने सदर में रहते हुए मुझे सेक्शली हरास किया था मैं इन वाकियात से मतलिक तफसिलाथ गैर जानिबदार सहाफियों से शेयर करने में खुशी महसूस करूंगी उन्होंने मजीद कहा कि मैं बहुत सी मालूमात अपने भरोसे के चंद अफर औ्यापक्ट्स शेल गाइट इन वाद सेक्शली हो जाट इन आरिम्निस्टर मॉमान मालक इनासा माँ सिंक्यू बाराष जाली में उसक्षंज बाद जेनिस य्सब कि टाम उसीड वालूमाट इना सिंथिया डिरीची ने अपने ट्वीट में इस वाक्य की तफसीलात बताते हुए कहा कि ये वाक्या उस वक्त के इंतीरिये मिनिस्टर रह्मान मलिक के घर में मिनिस्टर्स इंकलेव में पेश आया था मुझे वहाँ पर मिलने के लिए बुलाया गया तो मैं समझी के शायद मेरे वीजे से मतलिक कोई मुलाकात है मगर वहाँ पर मुझे फूल पेश किये गए और फिर उसके बाद मुझे नशावर मश्रूबात दे दिये गए मुझे सेक्शली रेप किया गया मैंने आमेरीकन सिर्देजन होने के बावजूद उन्होंने अमेरीकन अमबैसी से राथा क्यों नहीं किया तो उनका कहना था कि हा 않고 मैंने अमेरीकन अमबैसी को 2011 में मतला किया था मैंने बिलावल भुटो जर्दारी को कहा था कि अपने लोगों को समझाएं कि मेरी फैमली को छोड़ दिया जाए मगर वो बाज नहीं आए चुनाचे मैं बोलने पर मजबूर हो चुकी हूँ उनका कहना था कि मैं कानून के मताबक किसी भी इन्वेस्टिगेशन करने वाले से मिलने के लिए तयार हूँ महज एक हफ़ते का मुझे आराम चाहिए और मैं एक हफ़ते के लिए प्राइविसी की दर्खास करती हूँ खवतिन हुजरात माजी में भी सिंथिया डे रिची पीपर्स पार्टी की आला क्यादत के हवाले से अपने मुख्लिब किसंग के लजामात सामने लेकर आती रही हैं सबसे पहले उन्होंने नकीबुला महसूद कतल केस के बाद एक ट्वीट किया जिसमें उनका दावा था कि नकीबुला महसूद और आसिफली जर्दारी के बेटी बखतावर भुटो जर्दारी के आपस में तालुकात थे नकीबुला महसूद को ये तालुकात रखने से मना किया गया मगर जब वो बाद ना आया तो उसे आसिफली जर्दारी ने कतल करवा दिया उसके बाद सिंथिया डेरीची ने आसिफली जर्दारी और बेनजीर भुटो की शादी और उनकी खानदानी जिंदगी के मतलिक कुछ मतनाजा ट्वीट किये और हाल ही में उन्होंने बिरावल भुटो जर्दारी पर हम जिंस परस्त होने का इल्जाम लगाया और पूछा कि उनके घर में एक ब्रिटिस सिटिजन क्या कर रहा है वो किस हैसियत से पाकिस्तान में कई साल से क्याम पजीर है पीपल्स पार्टी के तर्जमान और क्यादत अभी उनके इल्जामात का जवाब देने में मसरूफ ही थी कि कल अपनी एक फेस्बुक वीडियो में सिंथिया ड पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर तो गोया तुफान खड़ा हो गया अगरचे पीपल्स पार्टी की सीनिर क्यादत यूसफ रजागिलानी और रह्मान मलिक की जानिब से फौरी तोर पर इसकी तबदीद की और उनका कहना था कि वो सिंथिया डिरिची के खिलाफ कानूनी चा कीर्थ कर रहे थे और तहकीकात का मुतालबा कर रहे थे अब ओर खामोश क्यूं है। सिंथिया डिरिची ने ये लगाया है कि उस वक्त के वजीर दाखला रह्मान मलिक ने उसका रेप किया और उस वक्त के वफाकी वजीर सेहत मकदूम शहाबुद्दीन और वजीर आजम यूसर रजा के लानी उसे सेक्शली हरास करने में मुलवश रहे हैं अब देखना ये है कि सिंथिया डिरिची के लजामात पर मौमबती माफिया की मुनाफ़कत का कौन सा पहलू सामने आता है हम उस वक्त का इंतजार कर रहे हैं जब मीडिया के लोग सिंथिया डिरिची के साथ प्रोग्राम करके रह्मान मलिक को एक्सपोज करेंगे आईशा गुलालाई के जूटे मेसेज्जिस पर इमरान खान पर तरह तरह के लजाम लगाने वाली मीडिया की खामोशी एक सवाल या निशान है वाज़ रहे के 2017 में तहरीक इंसाफ के साथ एमने आईशा गुलालाई ने इमरान खान पर इल्जामात लगाए थे कि वो मुझे नाजेबा मैसेज करते रहे हैं जिस पर मीडिया में तुफान खड़ा हो गया था और हैल एंकर ने इस पर प्रोग्राम किये थे पीपर्स पार्टी के जयाले ये सवाल कर रहे हैं कि 2011 में मुबयना तोर पर ये वाक्या पेश आया तो अमरीकी सिटिजन होने के बावजूद उन्होंने जुरुत का मुझारा क्यों ना किया और दस साल तक वो आखिर खामोश क्यों रही उन्होंने सिंथिया डिरीची पर के लगाया कि वो इस्टैबलिश्मेंट की नुमाइंदा हैं फौज के लिए काम करती हैं और उनके पे रोल पर हैं चुनाचे वो अपनी तंखा को जस्टिफाई करने के लिए पाकिसान पीपर्स पार्टी की आला क्यादत को मेलाइन करने की कोशिश कर रही हैं उन पर कीच चंद रोज के बाद यानी रेप के चंद रोज के बाद वो एक डांस पार्टी में शरीक थी इमरान खान के स्पोर्टर्स भी इस मामले में पीछे ना रहें पीटी आई के एक वरकरने लजामात पर तबस्रा करते हुए कहा कि इतने सालों तक जाहिल जियाले वजीर आजम को जानी कहते रहे असल जानी थे उनके अपने लीडर्स हैं अगर एवान सदर में एक गुरी खातून का रेप हो सकता है तो अंदाजा लगाएं कि वहां कितना गंद हुआ होगा एवान सदर में ये सब हुआ तो इसमें आसिपली जड़दारी भी जरूर शामिल होगा बहर पाकिस्तान में आला ओधों और आला मनासिब पर फाइज रहे हैं जो हकूमत पाकिस्तान और रियास्त पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते रहे हैं चुनाचे फौरी तोर पर इसकी गैर जानिब दराना और मुंसिफाना और शफाफ तहकीकात जरूर होनी चाहिए सिंथिय डिरीची का मौकफ ये है कि वो किसी भी इंवेस्टिकेशन बियोरो के सामने पेश होने के लिए तयार है उनके पास सबूत मौजूद है दूसरी जानब यूसफ रजा गिनानी और रह्मान मलिक ने भी कानूनी चारा जोई का कह दिया है देखना ये होगा कि उन्ट किस करवट बैठता है वी लॉग के जरीए हमारी कोशिश होगी कि आपको इस मामले पर अपडेट करते रहें ये अपडेट्स हासिल करने के लिए आप रैड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके वी लॉग के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए बहुत जल्द किसी और इंफरमेटिव वीडियो के साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी अपना और इर्दित के लोगों का ख्याल रखिए और देखते रहिए वी लॉग